Chapter quadrilaterals आज करेंगे इसके very short answer type questions. ये जो क्वेश्चंस हैं ये वन मार्क्स के क्वेश्चंस हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, if three angles of a quadrilateral are 75, 90 degree, 75 degree, find the fourth angle. एक क्वाड्रिलेटरल है तो उसके थ्री एंगल्स हमें गिवन है, हमने ले लिए ए बी सी डी, ठीक है, 75 डिग्री, 90 डिग्री, 75 डिग्री। हमें फाइंड करना है फोर्थ एंगल, इसको हमने एक्स ले लिया। तो चारों एंगल्स का जो सम होता है क्वाड्रिलेटरल में वो होता है 360 डिग्री, 75 प्लस 90 प्लस 75 प्लस एक्स, डी को हमने एक्स ले लिया, तो x is equal to 360 degree, 75 75 150, ठीक है, 150 और 90 हो गए 240, तो 240 माइनस कर दिए, हमारे पास आ गया 120 डिग्री। तो फोर्थ एंगल है 120 डिग्री, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। A B C D is a rhombus, diagram बना लेते हैं। Such that angle A C B, angle A C B 40 degree है, फाइंड एंगल ए डी बी। ये वाला एंगल हमें फाइंड करना है, ये वाला हमें गिवन है 40 डिग्री। देखिए आपको सारे जितने भी quadrilaterals हैं उनकी प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए। तो रोम्बस वो फिगर होता है जिसकी चारों साइड्स इक्वल होती हैं, और जो ये डायगोनल्स है ना ये बाइसेक्ट करती हैं ईच अदर एट 90 डिग्री या एट राइट एंगल। तो ये वाला जो एंगल है ये 90 हो गया, तो ये कितना होगा इस वाले ट्रायंगल में आप देखिए, ये एंगल हमें 40 गिवन है। जो रोम्बस के जो डायगोनल्स होते हैं बाइसेक्ट करते हैं एट 90 डिग्री, तो ये हो गया 90 डिग्री, ठीक है। तो ये कितना बचा, 90 प्लस 40, 130, 180 में से 130 माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा 50 डिग्री। मैंने एंगल सम प्रॉपर्टी लगा के ये वाला एंगल फाइंड कर लिया, ठीक है। तो हमारे पास आ, आ गया एंगल डी बी सी, ये वाला आ गया। हमें पूछा है एंगल ए डी बी, तो ये और ये वाला एंगल, ठीक है, क्योंकि जो रोम्बस की जो साइड्स होती हैं वो पैरेलल भी होती हैं, तो ये और ये पैरेलल हैं, ये एक ट्रांसवर्सल है, तो ये और ये क्या बना रहे हैं, ये ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल है। ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स इक्वल होते हैं अगर लाइन पैरेलल है। तो angle D B C 50 degree है, तो एंगल ए डी बी ये भी क्या होगा, 50 डिग्री होगा, ठीक है। ये दोनों एंगल क्या हैं, इक्वल हैं, alternate interior angles.
स्टार्ट करते हैं third question. Name the close figure form by the bisector of the angles of a parallelogram. देखिए इसमें सिर्फ नेमिंग करने के लिए कहा है तो हमें प्रूफ नहीं करना, सिर्फ नेम, नेम बताना है। क्या चीज़, एक पैरेललोग्राम है, इसके एंगल के जो बाइसेक्टर हैं, जैसे यहाँ से एक बाइसेक्टर आया ये, यहाँ से इस एंगल का बाइसेक्टर आया ये, ठीक है, और इस एंगल के बाइसेक्टर ये, और इसका बाइसेक्टर ये, ये जो एंगल के जो बाइसेक्टर हैं, ये जो क्वाड्रिलेटरल बना रहे हैं, इसका नेम हमें बताना है। तो इसका नेम होगा रेक्टेंगल। ठीक है, मैं प्रूफ नहीं कर रही हूँ, ये आपका एक एग्जाम्पल भी है, तो हमें सिर्फ नेम बताना है, तो ये बनेगा रेक्टेंगल। ठीक है, name the figure obtained by joining the mid point of the sides of the quadrilateral taken in order. अगर एक क्वाड्रिलेटरल है, हमने ले लिया ए बी सी डी, एक क्वाड्रिलेटरल, इसके मिड पॉइंट्स को अगर हम ज्वाइन कर दें, ठीक है, तो ये जो क्वाड्रिलेटरल आया है मिड पॉइंट ज्वाइन करने के बाद, ठीक है, इसको ये क्या होगा ये हमें बताना है। तो मिड पॉइंट को ज्वाइन करने पर जो ये फिगर, ये क्वाड्रिलेटरल बनता है, ये होता है पैरेललोग्राम। ये वन मार्क्स के, तो आपको प्रूफ नहीं करना है, सिर्फ लिखना है। Question number 5, the diagonal A C and B D of a parallelogram A B C D intersect each other at point O. ये हो गया एक पैरेललोग्राम, इसकी जो डायगोनल्स हैं ए सी एंड बी डी, ये बाइसेक्ट कर रही हैं ओ पॉइंट पर। Angle D A C, angle D A C ये हमें गिवन है 32 डिग्री। एंगल ए ओ बी ये गिवन है 70 डिग्री। फाइंड करना है एंगल डी बी सी, ये वाला एंगल फाइंड करना है। ठीक है, तो कैसे फाइंड करेंगे इस वाले में, angle D A C, D A C ये वाला हमारे पास है, एंगल ए ओ बी ये वाला है हमारे पास है 70, सॉरी ये नहीं, angle A O B, A O B ये वाला 70, angle D B C, D B C, sorry angle D B C यहाँ होना चाहिए, मैंने यहाँ बना दिया, ये नहीं, ये वाला एंगल फाइंड करना है। ठीक है, आप देखिए ये और ये पैरेलल है ना, अपोजिट साइड्स पैरेलल होती हैं, तो ये और ये हो गए ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल, तो ये 32 है, तो ये वाला भी एंगल 32 हो गया। ठीक है, ये पूरा कितना फॉर्म करता है 180 डिग्री लीनियर पेयर, ये 70 है तो ये वाला कितना बचेगा 110। ठीक है, हमें निकालना है डीबीसी। अब इस वाले ट्रायंगल में देखिए, ठीक है, इन तीनों का सम होगा 180 डिग्री, तो हम वन एट डीबीसी कितना हो जाएगा, angle DBC is 180 degree minus इन दोनों का सम माइनस कर दो, 110 प्लस 32, तो डी बी सी आ गया हमारे पास 180 डिग्री माइनस इन दोनों का सम आया 142, तो ये बचा 38 डिग्री। ठीक है, angle D B C is 38 degree. Next question देखिए, सिक्स क्वेश्चन है, if two adjacent angles of a parallelogram A B C D are in the ratio five ratio four. देखिए सारे जितने भी क्वेश्चंस हैं उसमें आपको इनकी प्रॉपर्टी का यूज़ करना है। अब ए बी सी डी ये हमने एक पैरेललोग्राम ले लिया, इसमें एडजेसेंट एंगल्स, एडजेसेंट एंगल ये और ये ले लो, ये और ये भी ले सकते थे, कोई भी एडजेसेंट एंगल, ठीक है, जो एक ही साइड के, एक ही साइड पर वर्टेक्स पे बने हुए हैं ना, इनको हम एडजेसेंट एंगल कहते हैं। तो अब इनका सम, इन, इनका रेशो दे रखा है फाइव रेशो फोर, तो एंगल ए हो गया five x, angle four, angle D हो गया फोर एक्स। तो angle A plus angle D, adjacent angle का सम 180 डिग्री होता है। ये एक प्रॉपर्टी हो गई पैरेललोग्राम की, sum of the adjacent angles in a parallelogram is 180 degree. अब ये five x plus four x is 180 degree, तो नाइन एक्स इज 180 और x is 180 upon nine twenty degree. ठीक है, एक्स की वैल्यू आ गई। हमें फाइंड करने हैं all the angles of the parallelogram. तो एंगल ए कितना हो गया, फाइव एक्स था ना, five multiply twenty, hundred degree. अब दूसरी प्रॉपर्टी क्या है, अपोजिट एंगल्स जो होते हैं पैरेललोग्राम के इक्वल होते हैं। एंगल ए अगर 100 है तो एंगल सी भी 100 होगा। ठीक है, अब फाइंड कर लेते हैं एंगल डी। एंगल डी क्या है, फोर एक्स, तो four multiply twenty eighty degree. तो एंगल डी अगर 80 है तो एंगल बी भी 80 डिग्री होगा। Opposite angles of a parallelogram are equal. ठीक है, next question, question number 7, if two consecutive sides of a rhombus are represented by three x minus six x plus four, find the perimeter of the rhombus. देखिए ये हो गया रोम्बस। रोम्बस की सारी साइड्स इक्वल होती हैं, चारों साइड्स जो होती हैं रोम्बस की वो इक्वल होती हैं। कॉन्जिक्यूटिव साइड कोई सी भी दो साइड्स जो हैं वो क्या, क्या है, एक है थ्री एक्स माइनस सिक्स, एक ले लो एक्स प्लस फोर्टीन। तो हमें पेरीमीटर निकालना है, यानी कि चारों साइड्स का सम निकालना है। तो कोई भी एक साइड फाइंड कर लेंगे, मल्टीप्लाई 4 कर देंगे तो पेरीमीटर आ जाएगा। तो पहले एक साइड कैसे फाइंड करेंगे, देखो ये दोनों साइड्स क्या हैं, इक्वल हैं। A D is equal to A B, क्यों, सारी साइड्स इक्वल होती हैं रोम्बस की। तो three x minus six is equal to x plus fourteen, ये हमारे पास एक लीनियर इक्वेशन बन गई। इसको सॉल्व करके हम निकाल लेते हैं एक्स की वैल्यू। ठीक है, टू एक्स इज ट्वेंटी, तो एक्स कितना हो जाएगा, टेन। एक्स की वैल्यू 10 आ गई, इसमें रख दो चाहे इसमें रख दो, किसी में भी रख दो। थ्री एक्स माइनस सिक्स में हमने एक्स की वैल्यू पुट कर दी, थ्री इंटू एक्स यानी three multiply ten, thirty minus six, कितनी आ गई साइड, 24। ए डी अगर 24 है तो सारी साइड ही 24 हैं, तो पेरीमीटर क्या आ जाएगा, सारी साइड्स इक्वल होती है ना, फोर इंटू साइड, पेरीमीटर होता है फोर इंटू साइड, तो four multiply twenty four, ninety six units. हमें कुछ भी दे नहीं रखा तो हम यूनिट लिख देंगे आगे। स्टार्ट करते हैं eighth question. Points A B C and D are the mid point of the sides of the square P Q R S. एक स्क्वायर है P Q R S, A B C D इस, इसकी सारी साइड्स के मिड पॉइंट्स हैं, ठीक है, A B C D. If the area of the P Q R S, area of P Q R S is 36 square centimetre, find the area of A B C D. तो A B C D mid point को ज्वाइन करने पर बनी है, तो area of A B C D क्या होगा, half of area of P Q R S, P Q R S का हाफ होगा। तो P Q R S thirty six है तो 36 का हाफ कर दोगे तो आ जाएगा 18 स्क्वायर सेंटीमीटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ninth question. The perimeter of a rhombus is 60 centimetre. If the length of its longer diagonals measures 24 centimetre, find the length of the shorter diagonals. Same use है, प्रॉपर्टी का ही यूज़ करना है हमें। ये हो गया रोम्बस, इसका पेरीमीटर है हमारे पास 60 सेंटीमीटर। पेरीमीटर है तो हम साइड निकाल सकते हैं, तो साइड क्या हो जाएगी, perimeter divided by 4, 60 upon 4, 15 centimetre, ठीक है। सारी साइड्स इक्वल होती हैं। ये हो गए डायगनल्स। अब डायगनल जो होते हैं बाइसेक्ट करते हैं एट 90 डिग्री। तो अगर एक डायगनल हमने ले लिया, लॉन्गर डायगनल डी बी है, ये हमें 24 सेंटीमीटर गिवन है, तो ओ डी कितना बचेगा, डी बी का हाफ, ठीक है, डायगनल बाइसेक्ट करते हैं ना, तो ओ डी बचेगा हमारे पास 12 सेंटीमीटर। साइड कितनी है हमारे पास, 15 सेंटीमीटर। ये 90 डिग्री होता है। अब हमें निकाल, हम निकाल सकते हैं इस वाले ट्रायंगल में पाइथागोरस का यूज़ करके ओ सी, ठीक है, ओ सी का डबल कर देंगे तो ए सी जो दूसरी डायगोनल है, शॉर्टर डायगोनल जो है वो आ जाएगी, ठीक है। तो इस वाले ट्रायंगल में हम पाइथागोरस यूज़ करते हैं, ये 90 है तो इसके सामने वाला ये जो है ये हाइपोटेनियस है, तो O D square plus O C square is equal to D C square. ये हमने कौन सा ट्रायंगल लिया है, in triangle D O C. O D है 12, 12 का स्क्वायर हो गया 144, ओ सी हमें फाइंड करना है, डी सी है 15, 15 का स्क्वायर हो गया 225, तो O C square is 225 minus 144, 81, तो O C under root eighty one यानी 9। ओ सी अगर 9 आ गया तो ए सी कितना होगा, ओ सी का ट्वाइस, 9 मल्टीप्लाई 2, 18 सेंटीमीटर। ठीक है, तो लॉन्गर डायगोनल्स हमें गिवन थी 24 सेंटीमीटर और शॉर्टर डायगोनल ए सी आ गई हमारे पास 18 centimetre. Next question, question number 10। In a parallelogram if all the angles are in the ratio 1 ratio 1 ratio 1 ratio 1, 1 ratio 1 ratio 1 ratio 1 का मतलब क्या है, चारों एंगल्स क्या हैं, इक्वल हैं। तो what type of parallelogram is this? तो एक्स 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 एक्स, चारों एक्स हो गए ना, वन एक्स वन एक्स तो नहीं, वन तो आगे लिखते नहीं, तो एक्स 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 हो गए। तो x plus x plus x plus x, four x is three sixty degree, चारों एंगल का सम हो गया थ्री सिक्सटी डिग्री, तो एक्स की वैल्यू आ गई three sixty upon four, ninety degree. ठीक है, तो हम जानते हैं कि अगर पैरेललोग्राम में एक एंगल 90 है तो सारे एंगल ही 90 हैं, तो सब सारे एंगल्स इक्वल हैं तो सारे एंगल 90 हुए। तो पैरेललोग्राम में अगर सारे एंगल्स 90 हैं तो वो पैरेललोग्राम क्या कहलाएगा, rectangle. Eleventh question, in the figure A, A B parallel C D, इस फिगर में ए बी और सी डी पैरेलल है, what will be the measure of angle A D C? Angle A D C ये हमें मेजर करना है, ये बताना है। ठीक है, तो एंगल ए डी सी कितना हो जाएगा, इतना इतना तो 60 है। अब देखिए ये दोनों पैरेलल है ना, तो ये क्या फॉर्म हो रहे हैं, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल, ये 55 है तो ये वाला भी 55 होगा, तो एंगल ए डी सी हो जाएगा 60 डिग्री प्लस 55 डिग्री, 115। ठीक है, last question, in the figure if D and E are respectively the mid point of the side A B and A C, what will be the length of E D? देखिए ये एक ट्रायंगल है, इस ट्रायंगल में इस वाली साइड और इस वाली साइड के मिड पॉइंट्स को जब हम ज्वाइन करते हैं तो ये जो लाइन सेगमेंट होती है, ज्वाइन करने पर जो ये लाइन सेगमेंट है ये थर्ड साइड की हाफ होती है और पैरेलल होती है। D E parallel B C and D E is equal to half of B C, क्यों? बाय मिड पॉइंट थ्योरम। तो इस थ्योरम का यूज़ करते हुए हम ई डी इजिली ई डी निकाल सकते हैं। बी सी हमें गिवन है 10 सेंटीमीटर, तो डी ई कितनी हो जाएगी, बी सी की हाफ ten by two, five centimetre.